तो इसलिए न जी थोड़ा दूर कातेगे तो जाथा फाइदा रहेगा एग ने जी समर प्रूनिंग होती है समर प्रूनिंग में आप क्या कर सकते हैं जो ये दो टैनिया थी न जी इसको आप काट सकते हैं स्टॉब कट अगर आप समर में कारते तो इन दोनों टैनियों में इस साल बीमा बनना था और यह जो पौदा है इसमें कनौपी बढ़िया आप यहां देखो इसमें प्रॉब्लम यहां है दोनों में यह लगवग इक्वाल हो गए यहां साइड वाला जाधा मोटा हो गया यह यहां आपने छोटा काटा और इसरे वाला सप्लाई रुके वह इदर चलेगी जो उस पौदे में जा रही है आने वाले टाइम में क्या होगा बहुत सारे बगीचों में आप देखेगे आपके उपर से डाइबेक साल लगता है उपर से सुख के आता देखो तो क्यूं आता लगता है यह वाला इसलिए हमने ऐसी टेन्या पालनी नहीं है जिससे यह प्रॉब्लम है अगर मैं इस पौदे को पूरूल कर रहा हूं देखो जिसके अंदर खूबी बढ़िया क्या है इसमें बीमा बहुत अच्छा बना है अब हमने सिर्फ इसको मेंटेन करना है मेंटेन इसके लिए आपको पहला स्टेप मेरे को लगता कि अगर आपके पाएसी स्थीती है हमने किस वाले हैट को ने थोड़ा सा बाहर को खैंचने उसके लिए आप क्या कर सकते हैं सुत्रडी बंदो रस्ता बंदो और वहां एक खुंटी गार क्या पौदे में इसको बाहर की और कहते हैं सबबदे मैं इसको बाहर को रहां चैना इसको अगर हम इनते कि लीया क्रणी ना है इसको भूर जूरप पईगा और एक तरीका और भी बेंडिंग का आपके पास ने एक आरी ओनी चीए आरी यह तो छोटी है छोटे काम के बड़े काम के लिए आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर एक्जेक्ट यहां पर आपको ऐसे-ईसे-ईसे करके न जी 15-20 कट मानने हैं तो स्पेस खुलेगा तो यह तैना आसानी से बाहर को रहाएगा आएगा न जी अभी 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 जब प्रूनिंग करेगे अभी का काम है जी ठीक है जी एक तो यह कम यह